नमस्कार दोस्तों कैसे आफ सब तो दोस्तों आज किसी वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं हिमचल प्रदेश उनिवेस्टी के दोरा जो आज यानी 27 मही 2022 को बीड एंट रांस का जो गजाम कंडेक्ट करवाय गया था इसको हम सॉल्ब करने वाले हैं तो मैं आपको सबसे प नमसाले से भी आपका सरकारी भी हुकता है इसके लावब बात किया है प्रायवेट कॉछ की बीड की तो टोटल मिला के शैवपा संब hate फॉचे की मैं लिए क्रिए थिक होज्म अब बताते की जो पेपर अट वचाब का इसमने पूछयए पुछे गए थे टेचिंग एप्टेट्यूट पैडागॉगी के ठिक है यानि की इस पर टोटल मिला कि जो आपका साइकोलोजी इसके टोटल कृशन 40 पूछे गए थे इसके लावा जो एक नेशनल जो आपका स्कीम रहती है ठिक है नेशनल जो स्कीम रहती है उसके बारे हम सबसे पहले बात करेंगे प्रशन संग क्या वन से ठीक है यस्वंत संग प्रमार जो कि हमचल परदेश के प्रथम मुख्यमंत्री थी उनका जो कार्यकाल है कितने बर्ष का था ठीक है तो इसमें आपके पास दिन दिये गे हैं बर्ष नी बताएगे हैं तो मैं आपको बता कि हमचल परदेश के प्रतम मुख्यमंत्री थी डॉक्टर वायस प्रमार जो आपके डिस्ट्रिक्स रिमौट से समंद रखने वाले व्यक्ति थी उनका जो शासन काल रहा है मुख्य ते चार वार रहा है ठीक है यानि कि पहली बार मुख्यमंत्री बने थी उनीसो बावन मे अब भात करते हैं reactions कि हिमचल परदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है तो दोस्तो हिमचल परदेश की सबसे लंबी नदी है सतलुश ठीक है और बात किया है सतलुश नजी कि तो इसका संश्कित नाम है शितूदरी और इसका बैदे की नाम है सतूदरी और क्शेतरपल की दिश्टी से देखा या तो हिमाचल पर देश की सबसे बड़ी नदी जु है वो चिनाव नदी है नेक्स्ट क्वेशन नमबर थर्ड हिमाचल पर्देश के प्रत्थम मुख्या नयादिश थे वो थे एमेच बैग यानि की मुहम्मत हमिदुलावैग ठीक है ऑप्षिन नमबर सी आपके पास राइड अंसर है तो आपने कमेंट बक्स में लिखना है कि हिमाचल पर्देश जो ह जिला लंग्ता है आपके डिस्ट्रीक हमीरफूर में अगला प्रश्ट पांच ओ the पहरी देभ्र टीबा एक चोटी ही हे वह हिमाचल परदेश के किस चील है में श्तित्त है तो दोस्तों यहीं स्थित्त है डिस्टिक हम्म है यानि की optionं सी आपके पास उत्ता रहने वाला है इसके तरक आपको बता दू कि जितने भी आपके एक चोटी है टिबा नाम से वो डिस्टिक्स चमबा में ही पायाती है ठीक है कि चट्ण नबर शिख्सिन पूछ रहा है कि गुलेर राज्यों की स्थापना किस ने कीथ तो दोस्τό गुले राज्यों की स्थापना कीती हरीचन ने यानि कि option number D आपके पास सही उत्तर है question number 7 नीमन मैंसे किस स्थान पर रुविन्दानाटायगुर जी हिमचल प्रदेश में कुछ मीने बताये ठीक है तो रुविन्दानाटायगुर जी हिमचल प्रदेश आये और उनने कुछ एक मीने बताये डिस्टिक जो चमबा है उसके डि हिमचल प्रदेश और वो डलोजी में ठेहरे थे ठीक है और कमेंट वाक्स में साथ में लिखना है कि हिमचल प्रदेश में रुविन्दानाटायगुर जी कव आये थे ठीक है नेक्स्ट क्वेशन नंबर आठवा नीमन मैसिक किस शाशक को अपने बेटे को अक्वर के दरव बार में बंदक मनाकर छोड़ना पड़ाता तो वह व्यक्ति थे उनका नाम था बीदी सिंग ठीक है जो अक्वर की समकालें रहे हैं वह बीदी सिंग रहे हैं नेक्स्ट क्वेशन नंबर नवगा क्वेशन है ठीक है एक धाम बरी सुन्दा जल्विद्यूत पुरोजना है ठीक है वो किस धारा पर यानि किस नदी पर है तो दोस्तों जो एक धाम बरी सुन्दा जल्विद्यूत पुरोजना है वो आपके पवर नदी पर है यह आपके डिस्टिक शिमला में बिलो धामबरी सुन्दा जदविद्यूत प्रयोजना की इसकी जलविद्यूत क्षमता है टोटल में लाके 70 मेगावाट ठीक है तो चलिए अब चलते आगे प्रेशन दस्वे प्रेशन की ओर हिमाचल परदेश भारत्यों संग का राज़ो बना तो हिमाचल परदेश भारत्यों अगला है ऑप्सुन नंबर डुटल जील के पास डुल आपके लिस्टिक कांगडा के दहमशाला में ये नेक्स्ट्क नंबर बार्वाम से कि शेर के पास उप्सुन नंबर और सबसेंगर यानि की जगेंदर नगर में डिस्टिक मंडी की जगेंदर नगर में एक मच्याल जील करते गए ठीक है तो जैसे इसमें कुछ एक जीले एड होते गए उसके बाद इसका कुल क्षित्रबल बन गया पच्पनधार 670 बर किलोमेटर ठीक है और जब की बाद की जाए हमचल प्रदेश के जो जंसें कि हमचल प्रदेश की कुल जंसें क्या है अठासाट लाग प्लस ठीक है अब जाके थोड़ा कुछ बढ़ गया होगी ठीक है नेक्स्ट क्वेशन नंबर 14 चंबा राजय के पुरा विशेशों का लेखक की से माना याता है तो दोस्तों वह है जेपी भोगल ठीक है यानि कि ऑप्शन नंबर ए आपके पास आई उत्तर ह नेक्स्ट कोशन नंबर 15 हिमाचल प्रदेश का राजयो ब्रिख्ष कौन सा है तो हिमाचल प्रदेश का राजयो ब्रिख्ष है देवदार यानि की सीड्रस देवदार आपस लेख फुरां प्रेशन न वे एक रोपन फसल के रूप में माना याता है, यानि कि option number C आपके पास सही उत्तर है, next question number 18, हाली में केंदर सरकार के दौरा, सुवरम कीगी पुष्टक दा इंडिया स्टोरी, किस खेतर से स्मंदित माने याती है, तो दोस्तों ये स्मंदित माने याती है, नविकन उर्जसे, ठ question number 18, next question number 19, खाडिक शित्र में भारतियों जाजों की सुरक्षा के लिए भारतियों नौसेना के दौरा, शुरू कीगी operation का नाम के आता था, तो उस operation का नाम था, operation संकल्प, option number B आपके पास सही उत्तर है, next question number 20, विदान सबा का 17 वासन का क्या अर्थ है, इन 4 option में से विदान सबा को भंक कीगी बिना ही बंद कर देना, ठीक है, यानि की option number A आपके पास सही उत्तर है, next question number 21, निमन निक्त में से कौन से उत्तक है, दोस्तों रक्त आपके पास उत्तक है, यानि की blood, next question number 22, ब्रहमान में परदात का सबसे परचूर रूप कौन सा है, तो ब्रहमान में पर question number 23, PM गति, क्षती, राष्ट्री और मास्टर प्लान का मुख्य उदेश्यों क्या है, question number 23 का right answer है, option number B, infrastructure development, ठीक है, यानि की PM गति, क्षती, राष्ट्री और मास्टर प्लान है, ठीक, NMP उसका मुख्य उदेश्यों है, infrastructure development करना है, ठीक है, option number B आपके पास सही उत्तर है, next question question number 24, भारतियों सांस्कृतिक समन, परिशय दियानी की ICCR किस मंत्रालियों की तेहत कार्य करता है, तो यह संस्कृति मंत्रालियों के अंत्रगत कार्य करता है, यानि की option number A, आपके पास सही उत्तर है, अगला question है, question number 25, BC रोय, पुरसकार किस क्षतर में दिया आता है, दोस्त question number C, आपके पास सही उत्तर है, next question number 26, डिजिटल संचार योग यानि की DCC किस मंत्रालियों के तत्वाधन में एक शीर्ष निकाह है, तो जो आपका DCC है, यह आपके संचार मंत्रालियों के अंत्रगत आता है, यानि की option number C, B, आपके पास सही उत्तर है, संचार मंत्रालियों नेक्स्ट क्वेशन नमबर 27 बैश्विक सिंतेटिक हीरे किंद्रियात में यानि कि बैश्विक सिंतेटिक जो कृत्रिम हीरा है उसके निर्यात में भारत का कितनों अस्तान है तो भारत का इसमें अस्तान है तीसरा नेक्स्ट क्वेशन नमबर 28 पूछ रहा है कि सोर्यों के चा सबसे नजदीक वाला ग्रेय है जबकि बात किया शुक्र ग्रेय की शुक्र ग्रित्वी के सबसे नजदीक पायाता है और सबसे बड़ा ग्रेय माना याता है ब्रिष्ट पती को मंगल की बात किया तो मंगल ग्रेय का नाम है लाल ग्रेय ठीक नेक्स्ट क्वेशन नमबर 29 एक पुष्टक है जिसका नाम है दा मेकिंग आप इंडिया के पुष्टक के लेकक माने आते हैं अमर्तियों सेन ठीक है जो अर्थषात से स्मंदित है नेक्स्टाइम नमबर 30 पुतली के अकार को नियंतृत करने वाला पेश्यो डायफ्राम क्या है तो उसका नाम है ईरिस यानि की ऑप्ष्टनाबर सी आपके पास सेदेर से Самी अफल में नमबर 31 यह हिंदी ग्रामर के लेक्षाईर कर किया थिक congr 서as तो आपके पास चार ओप्शन है तो पो शो और मौ ठीक है 31 का राइट आंसर है ओप्शन नमबर ए टो मुद्धन्या आपका एक टो विएंजन है ठीक है नेक्स्ट क्वेशन नमबर 32 परिणाम बाचक विशेशन कौन सा है चार ओप्शन दिएगी है छोटा पापी पांच किल नमबर 33 अधिकर्ण की भीवक्ति है दोस्टो ओप्शन नमबर D पर ठीक है नेक्स्ट कि आपके पास स माहस दिया गया है कि जैसे कि करताने कर्म को कर्ण सिख इस तरह का ठीक है तो आपने चेक करना है कि अधिकर्ण की व्युक्ति क्या यह पर है ठीक है के नेक्स्ट कोईशन नामबर थरटिफोर अलस्य शब्द का विशेशन का है दुमस्ट की चणत करने वप्शनु इंख स्तिर लिंगत में अंग्लों सराज्ट विश्जशन प्रियोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होते हैं उन्हें क्या आता है तो 38 का राट आंसर ऑप्शन नंबर प्रियोग के अनुसार कोई परिवर्तन नहीं होते हैं उन्हें कहते हैं अभिकारी शवद नेक्स्ट नमबर चालब्या ब्यांजन मैं से तत्षम शबद कौन सा है तो दोस्तो चुरन आपका तत्षम शबद सन्साबत है नेक्स्ट वेशन नंबर 41 रखियस्पद का संदी वी छेद क्या होगा तो दोस्तोर रखियस्पद से मिलकर बनाएं रखियस्पद ऐस्पद लिवन जो संदीं और ऊप्शन बोज़न नंबर शंदारन के आओगा तो जो आपका शंदारन Ahora यह कौन से संदी है, गुंड संदी है, दीरिक संदी है, अयादी संदी है, या ब्रीदी संदी है, तो दोस्तों सदाशू आपका एक दीरिक संदी है, क्योंकि जो सदाशू दो शबद से मिलकर बनना है, सुदा प्लस आशू, सुदा के लास्ट में आपका ठीक है, और जो आप का एक दिर संदी के अंदर गताता है ठीक है next question number 43 मिलावट में प्रियोग प्रियोग कौन सा है तो दोस्तों मिलावट में जो प्रियोग किया गया है वो है आवट यानि कि option number B आपके पास सही उत्तर है मिलावट दो शब्द से मिलकर बना है मिल प्लस आवट ठीक है next question number 44 एक प्रत्य जोटकर बनाया गया शब्द कौन सा है तो दोस्तों देन एक शब्द एक शब्द से बनाया गया है देन प्लस एक ठीक है next question number 45 दूबल शब्द कुछ आटना है ठीक है 45 का राट आट अंसर है option number B दूबल शब्द में आपका उपसर्ग है दू ठीक है जो आपका दूबल दो शब्द से मिलकर बना है दू उपसर्ग प्लस बला next question number 46 से लेकर 50 तक आपके पास क्या करने है आपके पास एक पैरा दिया गया है निमल को दानिपुर को पढ़ें और प्रशनों का उतर जीए इस परग्राप को अपने पढ़ना है ठीक है इसके आपने जो question दिए गया है चालिस से लेकर 50 तक इसकी अंसर देने इस अधार पर दिये गिए ठीक है तो देख लिए प्रशन क्या बनता है जनसंकुल का क्या अर्षिय है तो जनसंकुल का अर्थ है इसका अर्थ है दोस्तों भीड़ वरा ठीक है जनसंकुल यहां पी जहांबे भीड़ होती है ठीक है next Q48 शाका हीन रस हीन और शुष्क ब्रिक्ष को क्या का आता है तो 48 का राट अंसर है option number C उसे का आता है ठूंट ब्रिक्ष जिसमें शाका नहीं होती है अर्ष्णी होता है और सूख विख्ष होता है उसे कहते हैं ठूंट ब्रिक्ष नेक्स कोशन नमबर 49 आम के ब्रिक्ष के सामने पीपल और बर्गत के शिर्माने का क्या अर्थ क्या कारण होता है आम के ब्रिक्ष के सामने पीपल और बर्गत का पेड़ है उसके शिर्माने का क्या अर्थ होता है तो 49 का सही अर्थ है सही उत्तर है option number A उसका अधिक हरा बरा होना है ठीक है next question number 50 last question मैं संबबत है एक ही सुकत जो अफवाद था क्या चीछ था ठीक है तो इसमें अफवाद था दोस्तो संग्या का लुप दो जाना ठीक है यानि कि आप्शन नंबर भी आपके पास सही उत्तर है ठीक है